Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूँ रेनू और स्वागत है आपका Renu recipe and lifestyle UK में। फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे kele ke French fry. French fry बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद होते हैं और kele ke French fry तो वाकई ही बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, ये बड़ों को भी बहुत पसंद आते हैं। तो फ्रेंच फ्राई बनाने के लिए हम सबसे पहले कच्चे केले ले लेंगे और अब हम उनके छिलके निकाल लेते हैं। एकदम पतले पतले छिलके हम उनके निकाल लेंगे और इनके छिलके ईज़िली निकल जाते हैं। इनफैक्ट इनके छिलके निकालने में मुझे तो बहुत ही मज़ा आया। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हम छिलके निकाल लेंगे और साथ ही साथ हम इनको पानी में डिप करते रहेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने इसको छील दिया है और इनको हम जैसे जैसे छीलते रहेंगे वैसे वैसे पानी में डिप करते रहेंगे, नहीं तो ये काले पड़ जाते हैं। तो ये देखिए इस तरह से मैंने सारे केलों को छील के रख दिया है और अब हम इनके पतले पतले टुकड़े कर लेते हैं। तो ये देखिए इस तरह से मैंने पहले केले के दो हिस्से किए और फिर एक हिस्सा और कर दिया और टोटल एक केले से मैंने चार भाग बना दिए हैं। अब इसमें से हम छोटे छोटे स्लाइस काट लेंगे पतले पतले से, जैसे कि फ्रेंच फ्राई होते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, और जैसे जैसे हम kele ke French fry बनाते जाएंगे वैसे वैसे हम उनको पानी में भी डालते जाएंगे, क्योंकि नहीं तो ये फिर से काले पड़ जाएंगे। तो काटने के बाद भी हमें इनको पानी में डालना है। तो ये देखिए इस तरह से हम पानी में इनको डालते रहेंगे। और अब मैंने सारे कट कर लिए हैं तो सबको मैंने पानी में डाल दिया है। और अब हम एक टिश्यू पेपर की हेल्प से या कॉटन की कपड़े के हेल्प से हम इनको सुखा लेंगे ताकि इनमें पानी बिल्कुल भी ना रहे। तो मैं इनको कॉटन के कपड़े में निकाल लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इनको अच्छे से कॉटन के कपड़े से सुखा लिया था। अब मैंने इसको एक प्लेट में निकाल दिया है। अब मैं दो बड़े चम्मच मैदा और एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर ले रही हूँ और उसको छान के अच्छे से इसके ऊपर से डाल दे रही हूँ। फ्रेंड्स, आप चाहो तो कॉर्नफ्लोर की जगह में अरारोट भी ले सकते हो और छान के डालना ही मैं ज़्यादा अच्छा समझती हूँ, क्योंकि छान के डालने से इनको मिक्स करने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं
होती है। तो अब मैं इसी तरह से एक छोटा चम्मच रेड चिल्ली पाउडर, एक छोटा चम्मच नमक इसी तरह से छान के डाल दूंगी। और अब देखिए कितने अच्छे से सारे मसाले इनके ऊपर से चले गए हैं, कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में भी। तो फ्रेंड्स, अब हम इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो चम्मच की हेल्प से कर सकते हैं, बट मैं इनको हाथ से करूँगी। हाथ से बहुत अच्छे से हो जाते हैं और हमको इन्हें बहुत ढीले हाथ से मिक्स करना है, क्योंकि अगर हम टाइट हाथ से करेंगे तो ये टूट जाएंगे, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छे से कोट हो गए हैं। और साथ ही साथ मैंने उस तरफ ऑयल भी गर्म करने के लिए रखा था।
और इसमें मैं थोड़ा सा डाल दूँगी रेड फ़ूड कलर। ये कलर के लिए है, इससे इनका लुक एकदम मार्केट जैसा आता है। आपके पास अगर रेड फ़ूड कलर ना हो तो आप इसकी जगह में हल्दी भी डाल सकते हैं, बिल्कुल थोड़ी सी। तो देखिए बहुत अच्छे से ये कोट हो गए हैं और उधर हमारा तेल भी गर्म हो गया है। तो तेल को हमें हाई फ्लेम में गर्म करना है और जैसे ही हम उसमें फ्रेंच फ्राई डालेंगे तो हमें फ्लेम को मीडियम कर देना है और मीडियम आंच पे हमें इनको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाते हैं और बहुत ही crispy होते हैं और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं और बच्चों को स्पेशली ये बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। तो देखिए, हम इनको पहले थोड़ा सा फ्राई करेंगे और ये थोड़ा सा फ्राई करने में ही crispy हो जाते हैं। मीडियम आंच में आप करिएगा। तो ये देखिए बहुत ज़्यादा crispy हो गए हैं ये अंदर से, बट हम इनको एक बार और फ्राई करेंगे ताकि ये अंदर से भी बहुत अच्छे से crispy हो और बिल्कुल एकदम मार्केट जैसे हो। तो अब हम इनको निकाल लेते हैं एक टिश्यू पेपर में। तो फ्रेंड्स, हमको थोड़ा थोड़ा करके इनको फ्राई करना है, एक साथ नहीं डालिएगा पूरे, नहीं तो आधे कच्चे ही रह जाएंगे। तो इस तरह से मैं इनको टिश्यू पेपर में निकाल लूँगी और बाकी सब भी मैंने इसी तरह से फ्राई कर दिए थे और अब मैं इनको दोबारा फ्राई कर रही हूँ। जब सारे फ्रेंच फ्राई फ्राई हो जाएं उसके बाद दोबारा से आप उसी टाइम इनको फ्राई कर सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा crispy हो जाते हैं दोबारा फ्राई करने से। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हम इसको एक या दो मिनट के लिए और फ्राई कर लेते हैं और बहुत ही क्विकली ये स्नैक्स बन के रेडी हो जाता है और बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो लॉकडाउन में आप भी अपने बच्चों को सेफ रख के इसी तरह से घर में कुछ ना कुछ बना के दीजिएगा, उन्हें भी अच्छा लगेगा। और kele ke French fry तो आपके घर में सबको ही बहुत अच्छे लगेंगे क्योंकि ये बहुत टेस्टी और बनाना तो हमारे लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे सारे फ्रेंच फ्राई बन के रेडी हो गए हैं। तो ये देखिए इस तरह से लग रहे हैं ये कुछ। तो देखिए देखने में ही कितने यमी लग रहे हैं और एकदम मार्केट वाला लुक आ रहा है ना इनमें। तो अब हम इनको किसी भी सॉस के साथ खा सकते हैं, चाहे वो पिज़्ज़ा सॉस हो चाहे वो नॉर्मल सॉस हो। पिज़्ज़ा सॉस के साथ ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं। तो फ्रेंड्स, I hope कि आपको मेरी रेसिपी आज की पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी मेरी सिंपल सी रेसिपी तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, Video को अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर कर देना और चैनल पे अगर फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। सब्सक्राइब की जगह में एक बेल आइकन का बटन आ रहा होगा, उसको भी ज़रूर प्रेस कर देना। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ आपको एक ऐसी सिंपल सी और न्यू Video के साथ। तब तक के लिए bye bye all friends, bye bye.